Rajesh Gupta, ये पॉलिटिकल वेंडेटा है या फिर जांच एजेंसियों के पास पुख्ता आधार है केस रजिस्टर करने का, अरेस्ट करने का, और इसीलिए अदालतें लंबे लंबे वक्त तक जमानत नहीं दे पाती।
देखिए गरिमा जी, मैं बहुत देर से इन बातों को सुन रहा था और सच बताऊं तो मैं रोड डिबेट पे जाता हूं, लेकिन मैं बहुत कम देखता हूं कि गम इतने बैलेंस तरीके से चीज़ें चलती हैं और कोई बीच में नहीं बोल रहा, तो मैं आपको पहले तो धन्यवाद देता हूं इस डिबेट को इतनी अच्छी तरह से चलाने के लिए। आपने जो बात रखी, देखिए केसेस पहले भी होते थे, भ्रष्टाचार के आरोप पहले भी लगते थे और हो सकता है पहले ईडी तो खैर इतनी मजबूत कभी थी नहीं, लोग नाम भी नहीं जानते थे ईडी का पहले। सीबीआई के लिए कहा जाता था कि उसको जो केंद्र के अंदर सरकार होती है उसको मिसयूज़ करती है, ऐसा हम सुनते थे अक्सर, कुछ केसेस होते भी थे। जैसे मेरे साथी BJP के साथी ने बताया कि उनके नेताओं के ऊपर भी झूठे आरोप लगे। ये जो भी शब्द है ना, ये मुझे बहुत तकलीफ दे रहा है। हो सकता है वो झूठे लगे हो, आपने कहा क्योंकि कोर्ट ने उनको रिहा कर दिया, मैं मान लेता हूँ वो झूठे थे, तो क्या आप भी वही करोगे? आप आज इतनी ताकत में हो, आपको लगता है कि आपको साढ़े तीन सौ सीटें, तीन सौ सत्तर सीटें, चार सौ सीटें मिल रही है, तो आपको ये सब कुछ करने की क्या ज़रूरत है? आपने कहा कि पैसे मिलते हैं, जेवरात मिलते हैं, ज़मीन के कागजात मिलते हैं। मैं अपनी पार्टी की बात कर रहा हूँ, क्या मिला आपको मनीष सिसोदिया जी के घर से? क्या मिला आपको संजय सिंह के घर से? आपने क्या मिला सत्येंद्र जैन जी के घर से? आपने उनको सवा सवा साल से जेल के अंदर रखा हुआ है और आप कहते हैं जमानत नहीं मिली, तो जमानत इसलिए नहीं मिलती कि जो कानून में इतने बदलाव करे, पीएमएलए एक्ट को इस तरीके से बदल दिया गया है, और उस पीएमएलए एक्ट का जो डर है कि पहले आदमी होता था कि जब तक प्रूव ना हो जाए तो वो गिल्टी नहीं है, अब उल्टा हो गया कि आप प्रूव करो कि आप गिल्टी नहीं हो। अब आप देखिए कि आज जो ये डर है, ये जो आप देख रहे हैं ना कि अब आपने सबको बोलने दिया था वैसे, चलिए ठीक है, कोई बात बोलिए, पूछिए पूछिए प्लीज।
लेकिन Rajesh Gupta, पीएमएलए नहीं, सबसे मेरे सवाल भी पूछे, मैं आपको बोलने की इजाजत दूंगी, लेकिन वो जो पीएमएलए की बात कर रहे हैं आप, prevention of money laundering act, उसी में एक सेक्शन ऐसा भी है, if I am not wrong, section 45, जिसमें आपको अदालत को ये आश्वासन देना है कि ना तो कोई अपराध हुआ, ना तो कोई मनी लॉन्ड्रिंग हुई और ना आगे होगी।
हम्म जी
तो इसका मतलब ये भी तो कि आप वो आश्वासन अदालत को नहीं दे पाए।
देखिए, मैंने अभी आपको यही कहा, वो आश्वासन कैसे दिया जाएगा? जो एक छोटे से छोटे केस का आईओ भी होता है, उस केस को जो सरकार होती है उसके हिसाब से तैयार करता है, और क्योंकि सरकार इस तरीके से सेंटर की बैठी हुई है कि नहीं भाई किसी को छोड़ना ही नहीं है, जो आपने कहा किसी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ना, उसका मतलब था सबको अपनी पार्टी में ले लेना है। आप स्टेट बाय स्टेट देखिए, आप महाराष्ट्र के एग्जाम्पल को बार बार कोट कर रहे हैं, लेकिन आप किसी और भी स्टेट के एग्जाम्पल को कोट करेंगे तो उन सबके ऊपर इतना दबाव डाल दिया जाता है कि या तो आप हमारी पार्टी में आ जाओ या आप जेल में चले जाओ। एक आदमी को डराना, धमकाना, उसकी सीडी बना लेना, मतलब जजेस तक, इन्होंने बार बार मेरे साथी ने कहा कि नहीं हम कोर्ट में बहुत यकीन करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली को कहा कि सर्विस डिपार्टमेंट आपके पास में होना चाहिए, दिल्ली को आप तभी अच्छी तरीके से चला पाएंगे। आपने संसद में कानून बदल ले आए सर, आप आपने सुप्रीम कोर्ट का फैसला बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट की कलेजियम ने कहा कि इनको जज बनाना है, आप लोगों ने नहीं माना।
कहा गया कि इलेक्शन कमीशन को फेयर करने के लिए कि एक आदमी कोर्ट से होना चाहिए, एक सरकार का होना चाहिए, आपने दो अपने कर लिए। आपने कौन से कोर्ट की बात मान ली? आप कोर्ट की बात नहीं मान रहे, एक्चुअली आप किसी की बात नहीं मान रहे, क्योंकि आपको सत्ता, वो कहते हैं ना, बहुत बचपन में मैंने पढ़ा था कि power doesn't make you corrupt, the fear of losing it makes you corrupt. आपको एक डर है कि सत्ता चली जाएगी, तो अभी मेरे जो कांग्रेस के साथी ने कहा कि नहीं हम देखना फिर आपके साथ में क्या होगा, और ये डर आपको डरा रहा है कि भाई किसी तरीके से सत्ता बनी रहे, क्योंकि 10 साल में आपने किसी पार्टी को, शायद इस भारत की किसी पार्टी को नहीं छोड़ा, आपने सब पे दबाव बनाया, आपने अपने सहयोगियों को भी नहीं छोड़ा, आपने नीतीश कुमार को अपने साथ लिया, लेकिन असम में उनकी पार्टी तोड़ने की कोशिश करी, जिससे नाराज होकर वो आपके पास से गए थे।
ठीक है Rajesh Gupta, अब शिवम, यशोवर्धन आजाद के पास हालांकि मैं जाना चाहती थी, लेकिन मैं चाहती हूं कि उनसे मैं कंक्लूडिंग पिक्चर लूं एक, इसीलिए शिवम, सुप्रीम कोर्ट संजय मिश्रा के कार्यकाल को बढ़ाए जाने पर आपत्ति जाहिर करता है ईडी के डायरेक्टर के तौर पर, और सरकार चाहती है कि संजय मिश्रा पद पर बने रहें। समय खत्म हो गया, काल खत्म हो गया, उसके बावजूद संजय मिश्रा बने रहे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के डायरेक्टर। तो ये जो फेवरेटिज्म है ये इसीलिए है क्या कि मन माफिक अधिकारी होंगे तो मन माफिक काम करेंगे? और ईडी का फुल टाइम डायरेक्टर तो अभी भी नहीं है, अभी भी इंटरिम डायरेक्टर है ईडी के।
देखिए देखिए सबके सवाल हैं तो मुझे लगता है सबके सवाल का जवाब देते हुए आप नहीं नहीं बिल्कुल ऐसा बिल्कुल बिल्कुल नहीं, मैं इस पर भी जवाब दूंगा आपको।
पहले इस वाले सवाल का प्रिसाइज जवाब देकर फिर आगे बढ़ जाइए।
सबसे पहले मेरे लास्ट में मेरे मित्र ने कहा कि देखिए हमारे पास तो कुछ साबित ही नहीं हुआ, हमारे जो नेता हैं उनके पास तो ना सोना मिला ना कुछ मिला। मैं आपसे सिर्फ एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ, हाई कोर्ट के जस्टिस संजीव खन्ना हैं और जस्टिस एस वी एन भट्टी, वो कहते हैं कि अस्थायी रूप से मनीष सिसोदिया के विषय में 338 करोड़ रुपए की मनी ट्रेल स्थापित हुई है। कृपया करके शिवम त्यागी या फिर news24 के दर्शकों को ना बताएं, उनको जाकर बता दे, बेहतर होगा। वन। दूसरा, बहुत सारी चीज नहीं, मैं अब सुन तो लीजिए, अब अगर आप बोलने नहीं देना चाहते, मैं क्या कहता हूं, अब चले ना।
नहीं भाई, फिर कोर्ट ये भी तो कहती है कि भाई ये मामला दो मिनट नहीं चलेगा, कोर्ट ये भी तो कहती है।
नहीं नहीं, संजीव खत्री का है, इन्होंने नहीं, ये जवाब उनको इस बात का है, उन्होंने कहा कि नहीं कुछ मिला ही नहीं। अब लालू प्रसाद यादव के घर चारा मिला ऐसा तो नहीं हो सकता ना भाई, मनी ट्रेल मिली है और ये कोर्ट कह रहा है। अब आगे आते हैं, एक बात,
नहीं शिवम, आप जिस बात पर
नहीं, कोर्ट ने नहीं कहा,
अब अगर अब अगर
दलील दे रहे हैं, एक सेकंड,
नहीं नहीं, अस्थाई जो शब्द आप कह रहे हो उसका मतलब मुझे बताइए।
आप तय करें कि मुझे कितनी देर बोलने देना है तो प्लीज बोलने दीजिए। अरे भाई वो
एक एक करके
अस्थाई
कोर्ट बताएगा ना, मैं कोर्ट के,
राजेश, ना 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 ना,
नहीं, अस्थाई का मतलब बताओ, कोर्ट को कोर्ट कर
अब अगर आप नहीं सुनने
this is not,
रहे हो आपने,
देना, अरे
एक सेकंड, एक
कोर्ट को
अपने अभी इन्होंने
सेकंड, शिवम
कोर्ट करा,
ये कहा था कि आपको ना डिस्टर्ब
शिवम
मुझे मुझे बस, मैंने सिर्फ एक शब्द
करने देने वाली डिबेट के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, अब खुद ही शुरू हो गए।
शिवम और Rajesh Gupta, टाइम किल हो रहा है।
पूछा है, एक शब्द आगे नहीं पूछूंगा, बस अस्थाई का मतलब, बस और कुछ नहीं
डन। मैं कहता हूं ना,
Rajesh Gupta,
पूछूंगा, बस ये बता दो।
ये जाकर कोर्ट से पूछिए, आज प्राइमा फेसाई ऐसा मानता है कोर्ट, और कोर्ट का एक और प्लीज एक और कोर्ट का रिमार्क है।
शिवम त्यागी और Rajesh Gupta, आप दोनों से नहीं, शिवम त्यागी और Rajesh Gupta दोनों को मैं बता दूं, नहीं मैं बोलने दूंगी, एक सेकंड।
आप अगर मुझे बोलने नहीं देना चाहते तो बात अलग है, बोल देना था कि समय नहीं देंगे आपको।
शिवम त्यागी और Rajesh Gupta, ये इस मिजाज की डिबेट है ही नहीं कि दो लोग एक वक्त पर बोले।
जी
शिवम त्यागी, आप अपनी बात।
thank you. दूसरा एक और चीज है कि मनीष सिसोदिया के ही विषय में हाईकोर्ट ने कहा था कि मनीष सिसोदिया उप मुख्यमंत्री रहे हैं 18 डिपार्टमेंट्स के हेड रहे हैं और उनके बाहर जाने की का क्या खतरा है, अगर वो बाहर जाते हैं तो ये किसी हद तक संभावनाएँ हैं कि वो इन्फ्लुएंस कर सकें। इसका भी ऑर्डर मैं आपको दे दूँगा। अब आता हूं, अब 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 मैं अब मैं अब मुझे मैडम आप मुझे बोलना, अब तीन लोगों के सवाल है क्योंकि कांग्रेस भी मुझे कह के निकली है और इसके अलावा और भी, प्लीज आप मौका तो दे दीजिए।
That's very much okay Shivam. अब मैं नहीं, क्योंकि अभी एक सेकेंड शिवम, आप बाकी लोगों के सवालों का नहीं, आप मेरे सवालों का जवाब देने के लिए बैठे हैं।
मैं आपके सवाल को जवाब बिना दिए जाऊँगा ही नहीं, लेकिन वो मेरे पॉलिटिकल ओपोनेंट है, मैं उनको छोड़ के, मतलब जो कैंडिडेट सामने लड़ रहा है उसको छोड़ के मैं बॉडी से लड़ूं, मैं क्यों लड़ूं जी बॉडी से?
शिवम एक सेकेंड, शिवम एक सेकेंड, अगेन it's been started. शिवम एक सेकेंड, ये जायज है, मैं आपके साथ सेम पेज पर खड़ी हूं कि जितने भी लोगों के साथ ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स कार्रवाई कर रही है, उन्होंने भ्रष्टाचार किया है।
ठीक है,
मेरे देश की एजेंसीज हैं भाई, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं, लेकिन ये सिलेक्टिव है क्या?
हाँ।
क्योंकि ये ईडी का आंकड़ा मेरे पास है, पूरा पन्ना जो मैं हर दफा पढ़ती हूं। 2015 से 2022 तक ईडी ने 121 नेताओं के खिलाफ एक्शन लिया और इनमें से 116 नेता यानी कि 96% are from the opposition.
तो तो मतलब ये कह कह के आप इसके आगे क्या कहना चाहते हैं?
ये आंकड़ा,
इसके आगे ये कहना चाहते हैं अब वो भ्रष्टाचारी हैं तो हम क्या करें भाई? दूसरा एक और चीज फिर से आना चाहता हूं, एक और बात हुई थी अभी, कहा यशोवर्धन जी ने भी कहा और और भी लोगों ने कहा, उन्होंने कहा कि हाँ सीबीआई जो है कमोबेश जो सरकार होती है उसके साथ मिलकर काम करती है या फिर उनके इन्फ्लुएंस में जो भी वो कहना चाहते हैं, I agree. सुप्रीम कोर्ट का कमेंट है जी, रिमार्क है कि यूपीए वन यूपीए टू के समय में जिस तरीके से सीबीआई ने काम किया वो एकदम जो है पिंजरे का तोता बनकर काम हुआ, उनके में हुई।
हाँ बिल्कुल। तो आप ये मान रहे हैं शिवम त्यागी कि अगर यूपीए की सरकार थी,
अब आगे, अब मैम, अब मुझे अगर आप 30 सेकंड में नहीं, अगर आप चाहती हैं कि मैं आपके टाइमिंग और आ, कितना इंटरजेक्शन बाकियों के में हुआ है बताना चाहो तो मैं बता देता हूं, मैंने लिखा हुआ है, बट अगर आप मुझे मौका देंगे, क्योंकि मुझे एक भी चीज बोलने के लिए कम से कम 30 सेकंड तो चाहिए।
आप अगर ये मान रहे हैं, एक सेकेंड शिवम,
अब आते हैं सुरेंद्र राजपूत जी, चंडीगढ़ के आ, मेयर के इलेक्शन में इस देश का ये लूट लिया वो लूट लिया। अरे भैया 12 जून 1975 को इस देश की प्रधानमंत्री को कोर्ट ने कहा था और उनकी सदस्यता रद्द कर दी थी चुनावी धांधली में, उफ नहीं, और उसके बाद इमरजेंसी भी लगी थी।
ओह हाँ नहीं, मैं ये उफ इसलिए कर रही हूं शिवम त्यागी, अभी नहीं नहीं समय भी मेरे पास, मुझे समय भी संतुलित तरीके से बांटना है।
अब आगे आता हूं मैडम, एक एक बात का जवाब नहीं लेना चाहते, 30 सेकंड भी आप नहीं चाहते मैं बोलूं, अब ठीक है वो एक अलग विषय हो सकता है, लेकिन अगर आप जवाब नहीं देना चाहते तो विषय अलग है जी।
मेरे पास जवाब आ गया और जवाब ये आया कि सुरेंद्र राजपूत सर, एक एक second Shivam, it's 43 now.
नहीं जवाब नहीं आया है अभी, कहां आया अभी? अभी राफेल में नहीं जवाब आया। नहीं नहीं रफ, अभी रुक जाइए ना प्लीज, मेरा आपसे गुजारिश है, नहीं नहीं ये देश को मिसलीड करते हैं एक न्यूज चैनल पर बैठकर झूठ बोलते हैं, प्लीज रुक जाइए।
Shivam एक सेकंड, ठीक है। सुरेंद्र राजपूत, सुरेंद्र नहीं, मैंने मौका दिया शिवम आपको, एक सेकंड, आप किल कर रहे हैं, समय किल कर रहे हैं, एक
अगर आप मुझे मौका दें तो मैं राफेल पर पढ़कर सुनाना चाहता हूं। आप नहीं नहीं आप नहीं सुनना, नहीं बिल्कुल समय,
जी बताइए।
सेकंड।
अच्छा मैं समय किल कर रहा हूं, नहीं नहीं एक सेकंड, मैं दस सेकंड दे दीजिए मुझे, दस सेकंड चाहिए सिर्फ इस चीज का।
सुरेंद्र राजपूत अगर हम्म
सुप्रीम कोर्ट में सुन लीजिएगा, ये आपके लिए है। सुप्रीम कोर्ट में जो सारी चीजें हैं उसमें समीक्षा है। 10 मई 2019 को कोर्ट ने समीक्षा याचिकाकर्ताओं पर फैसला सुरक्षित किया। उसके बाद 14 नवंबर को समीक्षा याचिकाओं को खारिज कर दिया इस बात पर जो देते हुए कि इसके अनुच्छेद 32 के अधिकार क्षेत्र के तहत रक्षा अनुबंधों की सीमित जांच की गई थी।
अरे बकवास कर रहे हैं आप।
और इसके अलावा एक और Verdict है, कृपया करके देश को झूठ बोलना।
दस सेकेंड हो गए Shivam.
और इन्होंने एक और चीज कही थी कि जनता लिटमस टेस्ट होती है। 2019 में आप राफेल को लेकर ही जनता के बीच में गए थे, मुंह के बल गिरे, ऑल टाइम लो पर आप हैं, यानी कि जनता ने वर्डिक्ट सुना दिया, एक्सेप्ट कीजिए।
Are you done Shivam Tyagi? Anyways ठीक है।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बट हाँ कोई बात नहीं, टाइम की प्रॉब्लम है, मैं क्या कर सकता हूं।
1975 में 1900 सुरेंद्र राजपूत 1975 में ये वाला जो कंपैरिजन है 1975 में कांग्रेस ने आपातकाल लगाया। यूपीए वन और यूपीए टू में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि CBI is a caged parrot. तो क्या ये जो आपका बैगेज है इसी ने सिखाया भारतीय जनता पार्टी को कि भाई इस तरीके से ईडी का इस्तेमाल हो, इस तरीके से सीबीआई का इस्तेमाल हो, इस तरीके से इनकम टैक्स का इस्तेमाल हो? शिवम त्यागी मान रहे हैं कि हम टिट फॉर टैट पर हैं।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं मान रहा हूं, ना कहा है ऐसा।
दो चीजें बड़ी स्पष्ट हैं गरिमा जी, मैं आपको बताऊं। पहले तो आधा सच जो होता है पूरे झूठ से भी ज्यादा खतरनाक होता है। निर्लज्ज झूठ बोलते हैं भाजपा वाले। हाई कोर्ट से हम हारे थे, इंदिरा गांधी जी हारी थी, सुप्रीम कोर्ट ने उस केस को, क्या नाम, इंदिरा जी के केस को सही साबित कर दिया था।
अच्छा
ये कभी नहीं बताते ये लोग, कभी नहीं बताते।
नहीं बताएंगे।
शिवम बीच में नहीं, शिवम
तो पहली बात तो ये
अरे राफेल में भी तो
बीच में
लोग पढ़ लिख करके
बता
नहीं, शिवम बीच में
आया करें।
दीजिए क्या हुआ,
नहीं,
एक
सुप्रीम कोर्ट ने क्या
शिवम फेडर
मिनट, अब शिवम भाई मैं
कहा, वो भी तो सुना
डाउन करना
आपके बीच में नहीं, टाइम कम है।
आपने।
पड़ेगा मुझे। शिवम मैं ये कहना नहीं
और,
नहीं नहीं मैं नहीं करूंगा,
चाहती,
और, और राफे,
चिंता नहीं।
मैं ये कहना
राफ,
नहीं
भी नहीं चाहती। हाँ
राफे,
वो आप जो इंटरजेक्ट
बोलने दीजिए।
राफेल के केस में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा है, हाँ, राफेल के केस में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा कि साहब हमारे पास अनुच्छेद 32 के हिसाब से अधिकार नहीं है।
करते हैं मुझे, मैं सोच रहा हूं उस जगह मैं कर लूं, उनको कम से कम उनको थोड़ा लगेगा तो सही कि उनको भी टोका जा रहा है। मैं क्या कर सकता हूं?
अगर एक बार एफआईआर हो जाती ना, जैसे बोफोर्स के केस में हमने कराई थी,
प्लीज, झूठ
ठीक है
उसके बाद आपको पता चल जाता कि सच क्या है और
है ये। बंद लिफाफे में सबूत दिखाए गए थे सुरेंद्र जी, आपने राफेल
शिवम,
झूठ क्या है।
केस पढ़ा नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं देश को।
और आप लोग पढ़ लिख करके आया करो,
प्लीज, बंद लिफाफे में
शिवम क्या मैं
पढ़ लिख करके आया करो, झूठे लोग हो।
सुप्रीम कोर्ट के पास जो सबूत गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा रक्षा क्षेत्र को ध्यान रखते हुए इस केस में कोई तथ्यता नहीं पाई गई।
और राफेल के केस में याद रखना मेरी बात को शिवम त्यागी, मैं कहता हूं
आप झूठ बोल रहे हैं, आपने पढ़ा
शिवम त्यागी,
याद रखना
ही नहीं है राफेल केस, मैं क्या करूं?
शिवम त्यागी मैं फिर आपसे ज्यादा चिल्लाने की
मेरी बात को, जेल
नहीं,
कोशिश करूंगी।
जाओगे,
सुरेंद्र राजपूत और शिवम त्यागी,
आप चिल्लाने की कोशिश कीजिए, आप साथ मिलकर भी चिल्लाने की कोशिश करिए, मुझे
जेल जाओगे, जेल।
सुरेंद्र राज, नहीं नहीं, this is
परेशानी नहीं है, पर वो झूठ बोल रहे हैं।
500।
this is not decent, this is not decent.
नहीं, I agree, but what do I do with it? उनको देखिए ना, वो झूठ बोल रहे हैं टीवी पर बैठकर।
Surendra Rajput, Surendra Rajput और शिवम, हम्म ठीक है, ओके शिवम त्यागी, यशोवर्धन आजाद।
जो केस जनता के उसमें भी रिजॉल्व हो गया और कोर्ट में भी उसको भी झूठा बना रहे हैं।
आज की डिबेट हालांकि ज्यादा चीख चिल्लाहट की डिबेट हो गई, ऐसा अमूमन होता नहीं मेरे कार्यक्रम में, लेकिन हाँ सर कई दफा मैं मैं भी बड़े कई दफा धर्म संकट में होती हूँ कि सवाल जायज भी पूछ रही हूँ या नहीं पूछ रही।
नहीं, आपने, आपने जो मुद्दा उठाया है, मैं समझता हूं कि उस पे चर्चा जी
तो अब सर मुझे बताइए कि former director, former special director of intelligence bureau से मैं ये सवाल बड़ी जिम्मेदारी से कह रही हूं कि जब मैं ये कहती हूं कि 121 नेताओं के खिलाफ, इक्कीस, 121 नेताओं में 116 विपक्ष के हैं, तो क्या ये टारगेटेड इन्वेस्टिगेशन, टारगेटेड इंटरोगेशन है या मैं झूठ बोल रही हूं?
बिल्कुल सही। नहीं, ये तो मैं सर्वविदित है कि ये जो कार्रवाई है ये एक तरफा कार्रवाई है, इसमें कोई शक नहीं है। और आ, मैंने कहा कि अगर जिम्मेवारी के और अगर सही तरह के लीडरशिप अगर होती सीबीआई में या ईडी में तो वो सब पे समान रूप से कार्रवाई करते। मैं अंत में सिर्फ दो तीन बिंदुओं पे ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा आपका कि देखिए, इस देश को भ्रष्टाचार रहित करना बहुत ही मुश्किल है।
हम्म।
अभी आपने देखा कि लोकपाल कब से बन चुका है, लेकिन लोकपाल के बारे में कोई सूचना नहीं आती है, कुछ भी नहीं आता सामने कि उन्होंने किस केस को लिया है।
हम्म।
नहीं तो मैं ये कहना चाहता हूं कि इसमें से अगर मान लीजिए कोई अगर विवादित केस है तो वो लोकपाल को क्यों नहीं दे दिया जाता है, जिससे कि सारे लोगों को उसको उस, उसमें विश्वास हो और कोई इसमें राजनीतिक पैतरेबाजी नहीं हुई।
हम्म।
लेकिन ये कभी नहीं हुआ। दूसरा, सीवीसी एक और ये है जिसको कि सुपरवाइज करना होता है सीबीआई पे, वो क्या करती है? एक भी केस को क्या सुपरवाइज करती है? और क्या वो बाहर आके किसी भी, क्या इस देश के लोगों का हक नहीं है कि उन्हें मालूम हो कि भ्रष्टाचार के बड़े-बड़े मामले पे क्या प्रगति हुई है? हमें कोई, हमें कोई जानकारी नहीं मिलती है।
बिल्कुल ठीक बात। हम्म। उस पर व्हाइट पेपर नहीं आता है सर।
और अंत में आप देखिए, अंत में एक चीज और बताना चाहूंगा गरिमा जी, ये सही है जैसे किसी ने कहा कि पेगासस के मामले में, बल्कि मेरा जो थिंक टैंक है उसने भी सुप्रीम कोर्ट कमेटी के सामने कहा था कि इसमें दो मैलवेयर जो है वो मिले हैं, लेकिन उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म।
और अंत में ये बात कहूंगा मैं कि कोर्ट में तो प्रकरण चलते रहते हैं और लंबे चलते हैं, लेकिन इंग्लैंड में और यूनाइटेड स्टेट्स में अगर कोर्ट्स में मामला चल भी रहा है या आप छूट भी गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप निर्दोष हैं, सबूत के अभाव में हैं, नहीं तो वो आपको बाइज्जत बरी करते हैं।
एब्सोल्युटली सर। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और उस समय
ये, ये शब्द सुनना अब थोड़ा सा दुर्लभ हो गया है सर कि बाइज्जत बरी किया जाता है।
दुर्लभ हो गया या और वैसी स्थिति में वहां के लोगों को इस्तीफा देना पड़ता है।
हम्म।
फॉरेन मिनिस्टर तो एक छोटी सी चीज पे इस्तीफा देना पड़ता है, करप्शन छोड़िए, बहुत छोटी है।
हम्म।
तो यहाँ पे।
ठीक बात है sir, thank you so much for your valuable addition. तो तमाम लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और कुल मिलाकर जहां से शुरुआत मैंने की थी मैं वहीं पर इस डिबेट को ख़त्म भी कर रही हूं। भ्रष्टाचार सबसे बड़ा दीमक इस देश के लिए है और भ्रष्टाचार आपके और मेरे पैसों पर फलता फूलता है, इसीलिए हमारी जिम्मेदारी है कि हर सवाल का जवाब हमारे सामने व्हाइट पेपर के तौर पर रखा जाए, जो अभी पॉसिबल नहीं दिखता। sabse bada sawal में इतना ही इजाजत दीजिए।
sabse bada.